आप देख रहे हैं उज्वल भारत समाचार खबर वही जो है सही नमस्कार आप देख रहे हैं उज्वल भारत समाचार और मैं हूर भी टूना आए नजर डालते हैं मीरा भाहिंदर से जुरे खबरों पर एक नजर मेरे जोपड़ी के भागा आज खुल जाएंगे राम आएंगे मेरे जोपड़ी के भागा आज खुल जाएंगे राम आएंगे मेरे जोपड़ी के भागा आएंगे सुबह नौ बजे से लेकर यहां पर कंटिन्यू जा रहा है और आपको दिखा रहे हैं अज़ दोस्तों किस तरह से यहां पर से लिवरेट किया जा रहा है राम उच्छों को राम जन्बूम्भी को यहां पर भारत देश है उसको रागा आज रामायन का पांच चला है अखंड रामायन का उसके बाद यहां पर आर्दी हुआ है महा आर्दी के बाद यहां पर अच्छे तरह से लिवरेशन किया रहा है यानि कि यहां पर पुरा हमारा हिंदुस्तान इंदभ राम में होगे है आपको हम दिखाएं अपने चैनल के मात्यां के कि किस तरह हर जगा जगा हर रोड पे जैश्री राम का छंडा लगा हुए है जैश्री राम भगवां का जो कलर है जो ड्रेस है वह आज पूरा हिंदुस्तान पूरा भगवां का कलर में डूप चुका है तो यह हम आपको दिखाएं चार दिवसिये कारिक्रम बहुत ही खुश है अक्चुली सब लोग खुश है और सभी के जुपान पे जैश्री राम जैश्री राम में अभी आप देख रहे हैं यहां पे आरती हो रही है और यहां पे आप देखिए यहां पे सभी भगवां को प्रसाद वित्रन प्रसाद में लंडों माता जा रहा ह यानि कि कोई भी खाली हाथ वापस नहीं जाएगा दोस्तों भगवान के दर्वार से यूझ तो कोई भी खाली हाथ नहीं जाता है लेकिन श्रत्ना से आना चाहिए बस दोस्तों हम बता दे कि ये पूरा जो कारिक्रम में है वो भाजपा जीला उपाध्याक्षे संजीव चोहान और उनके पूरे टीम के द्वारा ये और्गनाईज किया गया है बहुत ही खुपसूरा तरीके से कि आज आपको पता में हमें बताने की जरूरत नहीं है कि अयोध्य में राम मंदिर का प्रानप्रतिस्ठान हो गया है बहुत ही अच्छी तरीके से और बूरा जो हिंदुस्तान है वो भगवा में हो गया है वो राम में हो गया और यहां पे दिवाली की तरह आज 22 जनवरी 2024 को मोधी जी का आहवान है कि आज पूरे देश को हर घर में हर गली म है तो चलिए इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं संजीव चोहान जी से और उनकी टीम से आज हमारे इस परिशर में महरुती मंदिर में सारे हमारे परिशर के लोग आए उन्होंने आरती की और खूब खुशियां यहां पे और आप देखी सकते हैं कितनी भ नहीं होनी चाहिए आज पूरा महाँ वाकर दिवाली लगेगा मैं माप क्या कहना चाहिए मैं कहूंगी कि आज का दिन बहुती मेरे लिए बहुती महत्मूर रखता है कि दीवाली से भी ज्यादा रौनक मैं देख रही हूं चोटे-चोटे बच्चों के जवान पर जैश्री राम जैश्री राम के नारे लग रहे हैं है निया कि दर चल रहे हैं लोग आ रहे हैं बैट रहे हैं और दिल समय कर रहे हैं और इतने होम जोशी लोगों इसकती कैसे फिर्ल्ट हो गई आ Χेह मैं तो कुछ भी नहीं कहूंगे मैं तो यही कहूंगी मेरे राम ललाया गए है मेरे राम ललाया गए मेरा 72 साल का उमर है मैं ऐसा चमतकार देखा नहीं आन्ना तो देखने को मिला जो आज मिला है भारत में हमारे हिंदू धरम में हमारे मोती जी लाए हैं जो हमारे उपी को धन करती है धन करती है जाए श्री राम इक बर्चोर से बुले बुले राम चंद्र भगवान की जाए बहुतर साल की उमर में भी इनकी अंदर जो जोश है दोस्तों वो काबिले तारिफ है आप लोग भी देखे अंदाज लगा सकते हैं हम आप से जाना चाहेंगे सर आप लट्डू पात्रे फंची जनों को क्या करेंगे तर्शकों से अभी क्या बोले नहीं है अच्छा है बहुत अच्छा बनाए अच्छा है जै राम जै श्री राम दोस्तों तो ये कारिक्रम हतम नहीं होगा आज 22 जनवरी है आज पूरी रा राहे पे जगमक जगमक दीप जॉलित होगी और पटाखे बजेंगे तो चलिए और कुछ लोगों से बात करते हैं सर आप क्या कहना चाहेंगे यह चार दिवसी जो कारिक्रम है बहुत अच्छे तरह से सक्सेस्पूल हो गया क्या कहें तो हो गया बहुत मजा भी आया आनन् पूरा राम में हो गया है पूरा बाहिंदा आयोध्या का जो चला है मोदी जी ने सारा पूरा भारत वर्ष को राम में कर दिया सबी सबी लोग इसमें लगे हैं पांसो साल के बाद राम जी अपने अपने जगे पांसो वर्ष के बाद इतना बड़ा प्रोग्राम होना अप आप में एक नानी रखता है, सब भी इनने जिस तरह से भी हो रहा है, सब भी उसमें लगे हुए। कर रहा है, कोई अखंट रामाइन कर रहा है, कोई पूजा बाट अने को तरीके से, जो अपने से हो सकता है, वो सब किये जा रहे हैं, और यह बड़ा ही हर्च वाला एक विश्य है, मैं तो सी वितना कहूंगा कि बस यह किसाब से दिपावली से भी बड़ा पर हुए हमारे लि महरुत्ती मंदिर है, उसमें महा आरती का प्रोग्राम रखा गया तो 12.50 में, और बड़े सर्धा भाव से हजार हजार की संख्या में भक्त लोग पहुंचकर आरती का अनंद लिये हैं, और सभी लोग किसे अपना प्रसाद दे कर जाए, और अपना सर्धा भक्ती ऐसे राम आचारे रहे हैं, 15 अप्रसाम आचारे, जो कई जन्मों से उनकी तपस्या रही है, और उन्हों ने इस जन्म में गयतित मंत्र पर शोद किया, और उस पर बहुत काम किया, शांद्रिकों जरिद्वार, यूग निर्मार यूजना मतुरा, और आवल खेडा इस तान से, बलब में पूरे विष्व में आखिल बारती विष्व गायत्ती परिवार हमारा बना हुआ है, जिसके बारे हमारे मीरा बहंदे के मौक परीवार जैकर, शीराम जन्मों दूब़ेजी, प्रकाश डालेंगे, शीराम जन्मों दूबेजी, आप क्या कहना चाहेंगे, आप गाहित् दिवश ये कारिकरम चल रहा है उसके पारे में क्या खेंगний यहां जो आज का रही स्थापणा के सवर्बारु से दिवधा के जह कारिक्रम के साथ में अखिल विश्व गैतरी परिवार सांतिकुंज हरिद्वार के जो संस्थापक थे पंडिस राम सरमा अचार जी उनके द्वारा अश्मेधियक का शंकल्प हुआ है वही अश्मेधियक्य जो भगवान राम ने किया था वही अब जो है अश्मेधियक्य हमा यग्य का राजा अशमेद्य यह के होने जा रहा है वह शंपन होगा बांबे में न्यू बांबे में और जिसमें भारतिया अश्ची देसों के लोग भाग ले रहे हैं एक हजार आठ कॉंडों के अस्थापना किया रही है, वैदिक मंत्रों से उसमें, वैदिक सनातन धर्म से जो है कि शंपन कराए जाएंगे, और भारतिय सनातन धर्म संस्कृति के जितने भी हमारे संसकार हैं, वह सभी संसकार वहां पे नेसुल का रूप से संपन कराए जाएं अन्षदान देना चाहते हैं, सहयोग करना चाहते हैं, दर्शन करना चाहते हैं, वह अपना नाम रजिस्ट्रसन कराएं और हमारे ग्यातिरी परिवार के परजुनों से मिल करके, वहां के कारेकरम के विसे में पूरी जानकारी ले शक्राइएं अपने धर्म का संसकार जरूर दीजिए क्योंकि उन्हें जानना बहुत जरूरी है कि उनके प्रभु श्री नाम उनके धर्म कौन है इसके लिए है क्योंकि आज का जनरेशन बहुत यह आगे निकल गिया है तो चलिए इसी तरह के ताज़त रिन खबरों के लिए आप यूँ ये बने रही है और हमारा साथ दीजिए और हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं की है तो जड़ जड़ सब्सक्राइब कर दिजिए क्योंकि हम आगे और बहुतर तरीके से आपको ने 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 लिज दिखातने वाले है तो इसी के लिए आप अने रही है मैं खुश्भू उजुल भारस समचार के लिए भायंतर वेश्ट के भारुनी मंदिर में अभी तक के लिए इतना ही ताज़तर इन खबरों को देखने और सुनने के लिए जुड़े रही है उजुल भारस समचार के साल और हाँ अगर हमारा चैनल आपने अभी तक लाइप नहीं किया हो सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें आप देख रहे हैं उजुल भारस समचार खबर वही जो है सही